बहुत दूर के एक गाउ में एक शरकाड़ी अस्पताल था उस अस्पताल के पीछे एक घना जंगल था वैसे तो वो आम अस्पताल की तरह ही था जहां दिन भर मरिजों का आना जाना लगा रहता था पर शाम के छहे बसते ही आफरा तफरी मज जाती थी छे बच गए जल्दी से उठो चलो सब बाहर निकलो अरे मेरे पेट में तो बहुत दर्ध है कहां जाओंगा भी मुझे सोने दीजिए क्यू जाएंगे यहां से अब एक कुछ बोलने की समय नहीं है वैसे ही छे बच चुके है जितनी जल्दी हो सके इस जगे को खाली कर दो अस्पताल में काम करने वाले सबी लोग और सबी रोगी अस्पताल को खाली करके कहीं और चले जाते हैं ऐसा हर शाम को होता रहता है एक दिन शाम को अमित और उसकी पत्नी राखी अपनी गारी से गाउं के रस्ते से कहीं जा रहे थे तभी अचानक जोर से बाड़ी शुरू हो जाती है गाउं का रस्ता है सम्हाल के चलाईएगा अब गारी चालाना तुमसे सिखना पड़ेगा मैं ऐसा भी गलत क्या कहां जो आप इतना भरक रहे है रस्ता ठीक नहीं है इसलिए भोल रही थी अमित ऐसे ही बहस करता रहा जिस वज़े से गारी का संतुलन बिगर गया और एक पेर से जाकर प्रख़ा गया इससे राखी के सर में बहुत गहरा चोट हो गया और सर से बहुत खून बहने लगा राखी राखी तुम ठीको बहुत खून बहरा है सब मेरी गलती है इसे तो अभी फास्टेट की जरूरत है आते समय कुछ दूरी पर एक सरकारी हस्पिटल दिखा था वह ही ले चलता हूँ अमित राखी को गोद में उठा लेता है और बाड़िश में ही अस्पताल की तरफ चलने लगता है अमित इस गाउ में पहली बार आया है इसलिए अस्पताल के बारे में कुछ भी नहीं जानता था वो राखी को अस्पताल के अंदर लाके स्ट्रेचर के उपर लेटा देता ह अस्पताल एकदम सुनसान देखकर अमित अचम्वित हो जाता है अजीब है, इतना बड़ा अस्पताल और एक भी इंसान नहीं पर चीजों को देखके तो लगता है यहां इंसान का आना जना है डॉक्टर सहाब, डॉक्टर सहाब, नर्स, कोई है क्या अमित हर कमरे में जाकर दीखता है, पर सब कमरे में ही अंधेरा और सन्नाटा चाया रहता है अमित को डर लगने लगता है, वो जल्दी से भाग के राखी के पास आने की कोशिश करता है लोटते समय राखी उसे दर्वाजे पर ही मिल जाती है राखी तुम यहाँ, तुम्हें होस आ गया? हाँ, डॉक्टर साब ने दवाई लगा के पट्टी बान दिया है अच्छा हुआ, चलो अब चलते हैं नहीं, मैं जा नहीं सकती क्यों? वो क्या है न, डॉक्टर साब ने आराम करने के लिए बोला है राखी यही आराम कर लेते है, सुबह निकल जाएंगे अच्छा, ठीक है राखी को जब दोनों आराम कर रहे थे तब अचानक राखी उटके खरी हो जाती है और मुर्दा घर की तरफ जाने लगती है राखी की आहर से अमित की नींद तूट गई और वो राखी को मुर्दा घर की तरफ जाते हुए देख उसको बुलाते हुए उसके पीछे जाने लगी अमित ने देखा के राखी मुर्दा घर के अंदर घुज गई अमित भी उसके पीछे मुर्दा घर के अंदर गया जाकर देखा, राखी एक लाश के सामने खरी है राखी, यहां क्या करने आई हूँ? अपने शरीर को देखने आई हूँ अपने शरीर? ये क्या बोल रही हूँ? पल में राखी एक भयानक चुरेल बन जाती है हाँ, अपने शरीर को देखने आई हूँ अस्पताल में वो रात अमित की भयानक मौत के साथ खतम हुई अगले सुवा सब लोग जब अस्पताल में लोटते है तब मुर्दा घर में दिल दहला देने वाला दृष्ष देखकर सवी फिर से दुखी हो जाते है मुर्दा घर के फर्ष पर अमित का सरकटा शरीर और स्टेशर पर राखी की लाश परी थी फिर से दो और जान अगोरी आत्मा के शिकार हो गई अगोरी आत्मा एक कौन है अब क्या बताओं ये हम लोगों की बदनसीबी है लगभग एक साल पहले एक रात को दो लर्का एक अगोरी बाबा को लेकर आए डॉक्टर साहब देखिये न इसे क्या हुआ है देखकर तो लगता है ये मर चुका है इसके साथ क्या हुआ था हमें पता नहीं डॉक्टर साहब जंगल में ट्रैकिंग करते समय एक पत्थर के उपर लेटा हुआ मिला बहुत बुलाने पर भी कोई हरकत दिखाई नहीं दिया तो इस साथु बाबा की मदद करने के लिए यहां ले आए तुम दोनों की बात पर यकीन नहीं हो रहा मुझे पुलीस को बुलाना होगा देखा ना मैंने तुझे कहा था मदद करने के कोई जर्वत नहीं तुने सुना नहीं अब फसा ना बात जो भी है पोस्ट माटम करने के बाद पता चल जाएगा जब डॉक्टर पोस्ट माटम करना शुरू किया तब हार्ट का चलता हुआ देख अचम्बित हो गया नर्ज देखिए इसका हार्ट का सभी औरगन डेथ है पर इसका हार्ट अभी भी चल रहा है अमेजिंग नर्ज इसको प्रिजब करने का इंतिजाम कीजिए ये कहे कर डॉक्टर जैसे ही हार्ट को शरीर से अलग किया अगोरी की आत्मा शरीर से निकल के गुसे से डॉक्टर की तरफ देख कर गुर्राने लगा तूने मेरी तपस्या भंकर दी तूने मुझे मार दिया अब तू भी मरेगा उसके बाद अगोरी एक-एक करके डॉक्टर को, नर्स को और उन दो लर्कों को मार देता है और उस दिन से जो भी शाम 6 बजे के बाद उस अस्पताल में रहता है, अगोरी उसे मार देता है लेकिन इसमें किसी का भी तो दोस नहीं है कुछ सवालों का कोई जवाब नहीं मिलता, अगोरी भी ऐसा ही एक सवाल है अगर उन दो लर्कों को अगोरी ना दिखता, या वो दोनों अगोरी को ना लेके आने का सोचता, तो वो लोग आज जिन्दा होते इस अगोरी से छुटकारा पाने का कोई रास्ता नहीं क्या सब लोगों ने मिलके कोशिस तो बहुत किया, पर कुछ भी काम ना आया आखरी बार तो यहां का एक डॉक्टर ने एक पहुचा हुआ तांत्रिक को बुला के लाता है पूरे दिन वो तांत्रिक मुर्दा घर में बहुत पूजा पाट करता है फिर छै बजने से पहले सब अस्पताल छोर के चला जाता है तांत्रिक तब भी पूजा करता रहता है थोड़ी देर बाद अगोरी की आत्मा तांत्रिक के सामने आता है तू इस अस्पताल को चोड़ के चला जा, तू मुझे आदेश देगा? बेकसूर इंसानों की जान तू क्यू ले रहा है? इस अस्पताल ने मेरा जान क्योóc लिया था, वह तो एक हाध्सा था, हाध्सा? फिर एसा मौद भी हाध्सा है. फिर अगले दिन जब हम लोग लोटे तो देखा तांत्रिक का लाश परा हुआ है अगोरी के शरीर का आप लोगों ने क्या किया उसका शरीर अभी तक मुर्दा घर में है जिसने भी उसका अंतिम संगस्कार करने की कोशिश की अगोरी ने उसे मार डाला ए भगवान फिर तो आप लोगों के पास कोई रास्ता नहीं बचा एक रस्ता छोर के कि छै बजने से पहले अस्पिताल को खाली कर दे लेकिन आए दिन अस्पिताल के मुर्दा घर के अंदर मौत का सिलसिला चलता ही रहता है और जब भी कोई हाथसा होता है अस्पिताल में प ज़रूर बताईए आपका कमेंट हम ज़रूर पढ़ेंगे इस कहानी के जैसा और भी मज़ेदार कहानिया देखने के लिए स्क्रीन में दिया गया वीडियो में क्लिक करके देख सकते हो और ऐसे ही मज़ेदार हिंदी कहानिया के लिए वेबटोन्स यूट्यप चैनल को सब इसक्राइब और फॉलो करके राकिए